मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक परिवार दिखाय जाता है जिसमें की दो बच्चे होते हैं घर के ओनर का नाम इवान होता है जो कि एक आर्किटेक्ट होता है एक सुबे जब इवान उठता है तो उसके बच्चे फादर स्टेपर उसके लिए केक लेकर आते हैं और फिर इवान उनका दिया हुआ गिफ्ट खोलता है यह एक हस्ता खेलता खुशाल परिवार होता है इवान ने अपने काम से छुटी ली होती है क्योंकि उसे एक फिजिकल थेरेपिस्ट के पास जाना था क्योंकि उसके कंदे में काफी दिनों से दर्द था और इसकी अपने दौनों बच्चों के साथ एक बीच टृप के लिए जाने वाली होती है इवान की बीवी केरेन एक सक्सेसफ़ुल आरटिस्ट होती है जो की मोडल्स का डिजान किया करती थी तब हि उनके घर में केरेन का आसिसिस्टेंट लुइस आता है जिसको की केरेन अपने आर करते काफी रात हो चुकी थी तभी इवान का अपने दरवाजे पर एक खट-खटार्ट सुनाई देती है वह उटकर जैसे ही अपने घर का दरवाजा खोलने जाता है वह देखता है कि सामने दू लड़कियां खड़ी होती है जो कि इवान से कहती है कि बारिश में मेरा फोन खराब हो गया है और मेरी दोस्त अपना फोन घर पर ही भूलाई है हम एक टेक्सी में यहाँ तक आये हैं और हम काफी जादा ठक चुके हैं पर इवान उनसे कहता है कि मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता उनके रिक्वेस्ट करने पर इवान मान जाता है और उन्हें घर के अंदर आकर अपना फोन यूज करने की परमिशन दे देता है इन दोनों लड़कियों का नाम जेनेसिस और बेल होता है तब ही जेनेसिस इवान से कहती है कि मुझे एक एड्रेस सर्च करना है क्या मैं तुम्हारा कम्पिटर थोड़ी देर के लिए इस्तमाल कर सकती हूँ एक्चुली हमें एक पार्टी में जाना है जिसके बाद इवान उनके लिए फोन और टाविल लेने चला जाता है इवान उन दोनों को टाविल देता है और वहाँ अपने आपको सुखाने लग जाती है इसी बीच इवान कहता है कि मैं आपके लिए उबर बुक कर देता हूँ पर जेनेसिस कहती है कि कोई बात नहीं हम बाहर से एक कैब ले लेंगे हम लोग आपकी रात खराब करना नहीं चाते है पर फिर भी इवान उन लोगों के लिए एक कैब बुक कर देता है कैब को पहुशने में अभी 45 मिनिट्स बागी दे फिर वो दोने इवान से कहती है कि क्या हम अपने कपड़े तुम्हारे ड्रायर में सुखा सकते हैं इसमें बस 10 मिनिट्स ही लगेंगे वैसे बेक कैब को आने में अभी 45 मिनिट्स का वक्त है जिसके बाद जेनेसिस अपना फोन इवान को दे देती है और वा उसे रैस बॉल में रखकर सुखाने के लिए चला जाता है पर इन लड़कियों की रादे कुछ नेक नहीं लग रहे थे इवान उन दॉनों के लिए चाय बनाता है और उन दॉनों की जूते लेकर मशीन में डाल देता है सूखने के लिए पर जैसे ही इवान वापस आता है वा देखता है कि वह दोनों लड़कियां उसके कुट्टे के साथ साथ उसका DJ प्ले करके वहाँ नाच रही होती है उन लोगों के पूछने पर इवान बताता है कि पहले मैं DJ बजाने का काम किया करता था पर वा दोनों इवान से उसकी एज पूछती है जिस पर इवान कहता है कि मैं 43 यहस का हूँ पर वा लोग कहती है कि हमें यकीन नहीं होता क्योंकि तुम बहुती जादा यंग लगते हो फिर वो लोग उसके परिवार के बारे में पूछती है जिस पर इवान कहता है कि मेरी बीवी मेरे दौनों बच्चों के साथ एक बीच पर गई है मैं भी जाने वाला था मगर मुझे कुछ काम था इसलिए मुझे यहां रुकना पड़ा फिर वो दोना इवान के साथ floor करना चालो कर देती है फिर वह लोग उसके wife के बार में पूछती है जिस पर इवान गताता है कि हूआ एक artist है और उसकी एक art gallery है Los Angeles में फिर वह लोग इवान से पूछती है कि क्या तुमने पिछले 14 साल से अपनी बीवी के अलावा किसी और लड़की के साथ सेक्स नहीं किया जिस पर इवान मना कर देता है वो लोग बार-बार इवान के उपर चड़ने की कोशिश कर रही थी मगर इवान बार-बार उनसे दूर भाग रहा था My God, these girls are really up to something पर इवान से पूछती है कि क्या मैं तुम्हारा बाथरूम यूज़ कर सकती है जिस पर इवान बोलता है कि बाथरूम बेस्मेंट में है और इवान से कहती है कि क्या तुम मेरे लिए कोई Spanish music लगा सकते हो जिस पर इवान एक Spanish record बजाता है और बेल उस म्यूजिक पर थरकना चालू कर देती है फिर वा इवान को भी अपने साथ डांस करने लिए कहती है इवान को यह काफी अजीब लग रहा था और फिर बेल इवान को खिस करने की कोशिश करती है और तब ही इवान की मुबाल का नोडिफिकेशन बचता है और वह देखता है कि कैब अब बाहर आ चुकी थी वह उन दोनों का मुबाल फोन और जूते लेकर बातरूम के पास जाता है बातरूम का दर्वाजा के टड़ाने पर वह दोनों इवान को अंदर आने के लिए कहती है और जैसे है इवान बातरूम के अंदर जाता है वह देखता है कि वह दोनों उसके सामने नंगी खड़ी होती है और यह देखकर इवान का इमार डगमगा जाता है वह इवान को अपने साथ मस्ती करने के लिए कहती है और उसे seduce करना चालो कर देती है इवान इसका विरोध करता है और कहता है कि यह सही नहीं है पर वह दोनों नहीं मानती और इवान को seduce करना continue रखती है इतना जादा seduction इवान जील नहीं पाता और वहाँ उनके साथ कॉप्रेट करना चालो कर देता है जिसके बाद वह तीनों आपस में थ्रीसम सेक्स करते हैं अगले सुबह जब इवान सोकर उड़ता है तो उसे अपने किचिन में से कुछ सुनाई देता है और जैसे वह किचिन पर जाकर देखता है तो वहाँ पर जैसे और बेल ने किचिन का सत्यानास कर दिया होता है दोनों बिलकुल पागलों की तरह बिहेव कर रही थी इवान उन्हें वहाँ से जाने के लिए कहता है पर वो दोनों कहती हैं कि अपसे हम यही रहेंगे और तभी इवान को केरन का वीडियो कॉल आ जाता है और वह उसे बात करने के लिए घर के बाहर चला जाता है मगर तभी पीछे से वह दोनों आकर अजीब अजीब हरकते करने लग जाती है वीडियो कॉल खतम करते ही इवान आकर उन लड़के उपर चिलाता है और उन्हें वहाँ से जाने के लिए कहता है मगर बहुत दौनों फिर से घर के अंदर भाग जाती है इवान को उन दौनों को अपनी घर से निकालना बहुत ही मुश्किल हो रहा था फिर वह दौनों केरिम के बने हुए आर्टिफेक्ट को नुकसान पहुचाना चालो कर देती है और जैसे ही इवान पुलिस को कॉल लगाने वाला होता है तब ही जिनेसिस कहती है कि हम दौनों बिलो 18 है और जैसे ही पुलिस वाली को पता चलेगा कि तुमने दो लड़कियों के साथ एप किया है तो वह तुमें जेल में डाल देंगे तब ही दरवाजे पर एक औरत आती है जो कि कैरिम की दोस्त होती है वह इवान के पास इसलिए आई थी मगर इसका कोई फाइदा नहीं हो रहा था जैसे ही इवान दुबारे से पुलिस को कॉल लगाने लग जाता है तब ही वह दौनों कहती है कि ठीक है तुम हमें हमारे घर तक छोड़ दो जिसके बाद इवान उन दौनों को कारने बठा कर उनके घर के लिए निकल जाता है इवान उन दौनों को एक घर के पास छोड़ कर महां से चला जाता है मगर वह दौनों उस घर के अंदर नहीं जाती और कहीं और निकल जाती है इवान घर लोड़ कर घर की सवाई करने में लग जाता है और जब वह रात में बैट कर अपना काम कर रहा होता है तब उसे एक बार फिर दर्वाजे पर एक खटखडा हट सुनाई देती है वह अपना म्यूजिक बंद करके दर्वाजे के पास जाता है और देखता है कि महां कोई नहीं होता और तब वह देखता है कि उसकी फैमिली फोटो जमीन पर पढ़ी होई होती है और जैसे ही वह उसे उठाने के लिए जाता है पीछे से जैसिस उसके सर पर वार कर देती है और वह बेहुश हो जाता है अगले सीन में जब इवान होश में आता है तो वह देखता है कि उन दोनों ने इवान को बेट से बांध रखा होता है और तब भी उसके पास बेल आती है जिसने कि उसकी बेटी का स्कूल योनिफॉर्म पहन रखा था वह अपने चड़ी उतार कर इवान के मूपर फेक देती है और उसे उपर चड़ जाती है पहले तो इवान मना करता है मगर वह लोग दमकी देते हैं अगर तुमने वह नहीं किया जो हम तुमसे करने के लिए कह रहे हैं तो हम तुमरा लाइब वीडियो बना कर फेस्बुक पर डाल देंगे जिसके बाद बैल इवान का रेप करना चालग पर देती है और जनाइसिस ये सब मुबाल पर रिकॉर्ड कर लेती है पर इसी बीच इवान अपना हाथ रसी से छुड़ा लेता है और बैल को साइड में ढखिल देता है फिर वो जनाइसिस को मादने के लिए उसके पास जाता है मगर जनाइसिस इवान के चेस्ट में फॉर्क गुसा देती है फिर वो दोनों इवान को एक चेर से बांद देते हैं और उसके सर पर हेड़फोन लगाकर म्यूजिक को मैक्सिम वॉल्यूम पर प्ले कर देते हैं जिससे कि इवान को काफी जादा तकलीफ होने लग जाती है तब ही दरवादे पर लूइस आ जाता है जो कि केरिक्ट के आर्टवर्क को महा से लेने आया था फिर वो लोग इवान के फोन से लूइस को मेसेच कर देते हैं कि वह इस वक्त घर पर नहीं है और वह घर के अंदर आकर आर्टवर्क लेकर जा सकता है फिर जनैसिस लूइस के लिए दरवादा खोल देती है और जैसे ही वह आर्टवेक्ट के पास जाता है तो वह देखता है कि आर्टिफेक्ट पुरी तरीके से बरबाद हो चुका था बहुत दौनों लड़कियां लुइस से कहती है कि तुम केरन को इसके बारे में कुछ मत बताना पर लुइस उन दौनों की एक बात नहीं जुनता और बहुत जाता गुस्से में आ जाता है और फिर वह लोग लुइस को भी सेड्यूस करना चालू कर देती है मगर लुइस उनकी एक नहीं सुनता तब ही लुइस को दूसरे कमरे में से कुछ आवाज आती है और वह वहाँ जाकर देखता है कि एवान एक कुर्सी से बंदा हुआ होता है और इससे पहले कि वह एवान को खोले वह देखता है कि लड़कियों ने उस आर्टिफेक्ट को तोड़ना चालू कर दिया है और जैसे ही लुइस उन दोनों को रोखने के लिए उनके पास जाता है तब लुइस को अस्तमा अटेक आ जाता है और उसका इनहिलर उन दोनों लड़कियों के पास होता है वह जैसे ही उनसे इनहिलर लेने की कोशिश करता है उसका पैर फिसल जाता है और वा जमीन पर गिर जाता है और सर पे चोट लगने की वज़े से उसकी वहीं पर मौत हो जाती है इवान उन दोनों से एमबुलेस बुलाने के लिए के लिए कहता है मगर वो दोनों उसकी बात नहीं सुनती फिर वह लोग लोईस के डेड़ बॉडी को ग्लु पेपर से कवर कर देती है और उसे उसी की वैंड में रख देती है फिर वह दोनो लोईस और इवान का फोन लेकर उन दोनों का आपस मेंश्च कर देती है जिससे के ऐसा लगे कि लोईस को पता चल गया था कि इवान का फेर उसके वाइफ के साथ है इसी वज़े से इवान ने लूइस का मर्ण कर दिया वह लोग वापस से इवान की पास आती है और उसे एक बार फिर से टॉर्चर करना चालो कर देती है फिर वह लोग इवान के घर के बाहर गाडन में एक बहुत बड़ा सा गड़ा होती है और इसी बीच इवान वहाँ पर रखे टैबलेट की मदद से केरिन को कॉल लगाने की कोशिश करता है मगर तभी वो दोनों अंदर आ जाती है और टैबलेट उठा कर बाहर फिक देती है यहाँ पर इवान को पता चलता है कि यह दोनों लड़कियां पहले से ही उस पर नजर रखे हुए थी फिर वह लोग उरे घर को तैसनेस करना चालोगर देती है और इवान के सर के बाल भी काट देती है और इसी बीच उन्हें वहाँ पर एक गन मिलती है वह लोग इवान के साथ gun point पर hide and seek खेलना चालो कर देती है मगर इवान किसी तरह घर के बाहर निकल जाता है मगर जिनैसिस उसे पकड़ लेती है अगली सुबह वो लोग इवान को बांध कर उसी गड़े के अंदर ढखिल देती है जहां पर वो लोग उसे गले तक धसा देते है फिर वो लोग इवान को एक recording दिखाते है जिसमें कि वह बेल के साथ sex कर रहा होता है और देखते ही देखते इवान के आँखों के सामने वह टे फेस्बूक पर upload हो जाता है वह दोनों लड़कियां उसे कुत्ते को लेकर उस घर से चली जाती है और जब केरन घर वापस आती है तो वह देखती है कि पूरा घर तैस नहस हो गया था और मूवी यहीं पर खतम हो जाती है तो दोस्तों आपको इस मूवी की कहानी कैसी लगी दो लेट उस नो इन दे कमेंट सेक्शन बेलो और इस चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना बोले तिल दे नेक्स वीडियो, बाबाए